हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कपिल और आप लोग देख रहे हैं Technical Academy. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि hydroelectricity को कैसे जनरेट किया जाता है। तो सबसे पहले हम क्या डिस्कस करेंगे कि hydroelectricity को जनरेट करने के लिए कि क्या-क्या कंपोनेंट्स रिक्वायर होते हैं उसके बारे में देखेंगे। तो सबसे पहला कंपोनेंट है हमारा हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम, दूसरा है वाटर पाइप, तीसरा है turbine और फोर्थ पे है हमारा ट्रांसफार्मर और फिफ्थ में हमें चाहिए ट्रांसमिशन लाइन, जिसको हम क्या बोल सकते हैं कंडक्टर, जिसके थ्रू हम क्या करेंगे जो hydroelectricity जनरेट होगा हमारे hydro power से उसको ट्रांसमिट करेंगे एक प्लेस से दूसरे प्लेस में। तो अब इसके बाद में हम बात करेंगे कि hydroelectricity को जनरेट करने के लिए कौन से प्रिंसिपल पे काम किया जाता है। तो इसका बेसिक प्रिंसिपल होता है liquid pressure, law of liquid pressure. So according to the law of liquid pressure we can say that the liquid pressure is directly proportional to rho H G. तो hydroelectricity को जनरेट करने के लिए यहाँ पे हम कौन सा फैक्टर लेते हैं, depth of the liquid. So depth of the liquid को हम बढ़ाने के लिए क्या करते हैं, रिवर में वाटर डैम बनाया जाएगा और वाटर डैम बनाने के बाद में वाटर को क्या करते हैं हम स्टोर करते हैं ताकि उसका जो डेप्थ हो बढ़ जाए। उसका डेप्थ लेवल बढ़ने के बाद में हम क्या करते हैं वहाँ से वहाँ से पाइप कनेक्ट करते हैं जिसको हम बोलते हैं पेनस्टॉक, और उसके उस पाइप के थ्रू हम क्या करेंगे पानी को turbine के थ्रू गिराएंगे और जो पानी का उसमें जो काइनेटिक एनर्जी होगा वो काइनेटिक एनर्जी क्या करेगा turbine के ब्लेड को रोटेट करेगा और जितना ही उसका ब्लेड रोटेट करेगा वो जनरेटर को रोटेट करेगा और उसमें क्या होगा कि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगा। फिर उसके बाद में जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगा उसको हम क्या करते हैं ट्रांसफार्मर के थ्रू पास करते हैं। तो यहाँ पे मोस्टली क्या होता है कि स्टेप अप ट्रांसफार्मर यूज़ होता है जो क्या करता है लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में कन्वर्ट कर देता है। फिर उसके बाद में हम क्या करते हैं ट्रांसमिशन लाइन के थ्रू उसको हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं सब पावर स्टेशन तक। यहाँ पे देख सकते हैं एक डैम है जहाँ पे वाटरफॉल वाटर गिर रहा है और इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रहा है। फिर जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है उसको ट्रांसमिशन लाइन के थ्रू हम क्या करते हैं सब पावर स्टेशन तक उसको ट्रांसमिट कर देते हैं। यहाँ देख सकते हैं एक सब पावर स्टेशन है जहाँ पे ट्रांसफार्मर्स लगे होते हैं और यहाँ पे क्या किया जाता है इलेक्ट्रिसिटी को प्रोसेस किया जाता है। यहाँ से कंट्रोल एक कंट्रोल रूम होता है जहाँ पे कंट्रोल किया जाता है। ये भी एक टाइप का यहाँ पे देखिए एक ट्रांसफार्मर लगा हुआ है। यहाँ से फिर इलेक्ट्रिसिटी को क्या करते हैं हमारे गांव तक हमारे शहर तक ट्रांसमिट किया जाता है थ्रू ट्रांसमिशन लाइन।
और उसके बाद में क्या होता है, यहाँ पे हमारे गांव में क्या होता है कि ट्रांसफार्मर लगा हुआ होता है, जो लगा हुआ होता है, जो कि एक्चुअली क्या होता है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है। और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का काम क्या होता है कि हाई इलेक्ट्रिक वोल्टेज को लो इलेक्ट्रिक वोल्टेज में कन्वर्ट कर देता है। और यहाँ पे जो ट्रांसमिशन लाइन के थ्रू हमारे घर तक जो इलेक्ट्रिसिटी आती है, वो एक्चुअल में उसमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी होती है, लगभग लगभग ग्यारह हज़ार वोल्टेज। तो उसको क्या किया जाता है कि कन्वर्ट किया जाता है लगभग लगभग 220 से लेके 250 वोल्टेज तक के रेंज में। फिर वहाँ से हम इलेक्ट्रिक केबल से अपने घर तक क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्ट करते हैं। और यहाँ पे एनर्जी मीटर लगा होता है जिसमें हम इलेक्ट्रिसिटी कनेक्ट करते हैं। तो इसका काम क्या होता है कि जितना भी इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम होगा वो इसमें शो करेगा। अब यहाँ पे देखिए एक इलेक्ट्रिक स्विच है, उसको हमने टर्न ऑन किया, फिर उसके बाद में फैन स्टार्ट हो गया। जब तक इसमें इलेक्ट्रिसिटी जा रहा है तब तक क्या करेगा, वो रोटेट करेगा, और जब हम स्विच ऑफ कर देंगे फिर वो क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। अब यहाँ पे हम दूसरा एग्जांपल लेते हैं, एक मोबाइल चार्जर। तो मोबाइल चार्जर क्या करता है, वो 220 वोल्टेज एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है। फिर उसके बाद में हम केबल के थ्रू अपने मोबाइल में कनेक्ट करते हैं, इससे हमारा फ़ोन चार्ज होने लगता है। फिर उसके चलिए अब हम देखते हैं few list of the hydro power plant in the world. तो सबसे पहला है थ्री गोर्ज डैम्स, जो कि चाइना में है, जिसका कैपेसिटी है 22.5 गीगावाट। और दूसरे नंबर पे है हमारा इटाइपू डैम ब्राज़ील, इसका कैपेसिटी है 14 गीगावाट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने का। और तीसरे नंबर पे है हमारा शास्ता डैम नॉर्थ कैलिफोर्निया, जिसका कैपेसिटी है लगभग 876 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने का। फोर्थ नंबर में है हमारा एल्डम डैम ऑस्ट्रेलिया। फिफ्थ नंबर में है हमारा Goulburn Weir dam Victoria Australia, तो ये ऑस्ट्रेलिया में लोकेट करता है। तो इस वीडियो में हमने देखा five list of the hydro power plant which is located in the different countries in the world. So दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नए वीडियोस को अपडेट मिलती रहे आप लोगों को।